अगर इस जनम पर नहीं हुआ तो आपको फिर से अगला जनम पर सेम टाइप को प्रॉब्लम आ जाएगा वैसा ही यह जो कैम लूलू पूल पे आपका फिर से स्वागत हो उमीद करता हूँ बहुत बरिया होंगे आप लोग और अक्सर जैसे होता है कि हमारा पे बॉम अब अठरा पे भी बॉम और हमको लगाए हो क्या रहा है यह तो यह तो कुछ ऐसा हो रहा है जैसे जैसे मानी हैस्ट का सिजन फाइब पे आर्थो जैसे गोलिया अंधा दून गोलिया चला रहा था बोंबाडिंग कर रहा था ऐसा ही कुछ कर रहा था मिनी क्लिप हमारे साथ तो नियोप पे हमारा एक गेम लगा था आसाम का जिन्तू भाई से उनका ब्रेक था और बहुत धुआधार गेम प्ले कर रहे थे और हमको मालूम पर चुका था कि उम्मीeder है नहीं जैसे गेम पले कर रहे लेकिन लेकिन जैसा होता है अक्सर उनका यह वाला पक फस गया थोड़ा सा फस गया तो हम सोच रहे थे जो हम सोच रहना वह हुआ ये इसको तो कैसे निकाला जाए इसको निकालने की कोशिश किये है वो निकल जो गया लेकिन बिल्कुल exactly replace भी हो गया और भी बहतरी तरीके से इसे कहता है destiny जो होना है वही होगा भई अब मुझे नहीं मालूम आप में से कितने लोग destiny पर यखिन करते हैं या फिर life का कोई purpose है या फिर यही जनम आखरी जनम नहीं है इस type का चीजों पर आप में से कितने लोग यकिन करते हैं मैं नहीं जानता आप लोग को शायद मालूम होगा कि आप लोग का life का purpose क्या है वैसे यह जानना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर आप लोग वो नहीं जानते कि आये है यहाँ पर आप लोग क्यारम पूल खेलने के लिए तो शिर्प नहीं आये तो आप लोग का जिंदेगी का जो purpose है जो बात है वो अगर आप लोग को मालूम है तो बहुत अच्छी बात है अगर आप लोग को नहीं मालूम हो क्योंकि यह जानना क्यों जरूरी है देखिए यहाँ पर चीज ऐसा है कि यह जो हम लोग यह जो हम लोग जनम लेते हैं और कुछ सीक मिलता है कुछ एक्सपेरियन्स मिलता है कुछ चीजों करना पड़ता है अगर इस जनम पर वो चीज एक अप्रिश नहीं हुआ तो फिर आप अपना जो जिस परपस के लिए जो लेसंस लेने के लिए आप पैदा हुए है वो सारे एकॉम्पिश करते है जब तक ना आपका जो कार्मिक स्ट्रक्चर है वो टोटली डिसमेंटल होता है आप लोगों को फिर से जनम लेना परेगा फिर से जनम लेना परेगा जैसे होता क्या है कि हम लोग अपना जिंदीकी पर हमारा सामने जो चैलेंज होता है हमारा जो प्रॉब्लम होता है हम लोगों मैंसे काफी लोग ऐसा है कि जो उस प्रॉब्लम को चैलेंज को एवोइट करके जाते है और फिर क्या होता है फिर कुछ साल बाद कुछ महीने बाद का सामने challenges आए जितना भी आपका सामने situations आए you have to handle that situation you have to know how to handle it अगर इस जनम पर नहीं हुआ तो आपको फिर से अगला जनम पर same type को problem आ जाएगा वैसे यह जो जनम जन्मांतर का बात कर रहा हूँ I mean in English what we call reincarnation यही जनम आखरी नहीं है और यह पहला भी नहीं था कारेंट चरा गया भाई लोट सेडिंग हो गया इसे यह जो reincarnation है इसका तो यह almost proven है because बहुत से documentaries है बहुत से events है बहुत से ऐसे इंसानु का videos है documentaries है इतिहास में भी बहुत पन्ने है लिखा हुआ कि जहां पे it is they proves that हाँ यह एक life का बात यह the soul remains same and this soul we are just changing the bodies the soul remains same and वो बार्थ रिबार्थ होता रहता है अगर आप लोगों ने अभी अपना जिंदिगी का पाथ तैह कर चुके है तो उन लोगों को तो मैं भटकाना नहीं चाता वो लोग उसी रहा पर जाए और अगर आप लोग अगर आप मैंसे कुछ लोग कुछ भाई लोग अगर अभी भी अपना जिन्दगी का पाथ तैह नहीं कर पाए तो मेंबी temerology here कbuilt है można automat तो सब को सिंगल डिजिप पर आपको लाना कौरता है यह जो जैसे कि मेरा 28 December को मेरा by birth, मेरा date of birth 28 December तो 2 plus 8 equals to 10, फिर से 2 digit हो गया, तो 1 plus 0 equals to 1 तो यह 1 हो गया by birth मेरा numerical number आपका according to numerology, आपका जिन्देगी का जो मकसद है, जो path है आपका जिन्देगी का एक life path number होता है तो वो life path number अगर आप जानते हो, तो शायद आप अंदजा कर सकते हैं कि यह जो जनम आपने लिया है, इस जनम पे आपको क्या चीज़े accomplished करना है ताकि आप फिर से अगला एक और जनम लेके फिर से बक्चोदी ना करें कोई भी नमबर अच्छा नहीं होता, बुरा नहीं होता, ऐसा कुछ नहीं हर नमबर का एक विशेस्ता होता है मान लीजिए, आप में से किसी का जो date of birth है, वो है टेस में 1995 तो उससे हम life path नमबर कैसे निकालेंगे, यह बहुत सिंपल है हर एक digit को, हर एक नमबर को आपको बस प्लस करता जाना है में का एक नमबर होता है, कि मन्त का पहला जैसे जैनवरी होता, तो में हो गया पाच नमबर तो 5 प्लस 23, अब 23 को प्लस नहीं करना, 2 प्लस 3 करना है फिर प्लस 1 प्लस 9 प्लस 9 प्लस 5 तो वो कुछ आता है 30 नमबर नियूमर रिजू में क्या है, तीन exception छोड़ कर 30 नमबर नहीं exist करता, 1 तो 9 पे आपको लाना है तो इसलिए 3 प्लस 0 इकल्स टू 3, तो ये 3 हो गया आपका life path नमबर This is as simple as it, हाँ, यहाँ पे एक तीन exception है अगर आपका जो टोटल ये 30 का जगया पे अगर 33 आता है या 22 आता है या 11 आता है तो उसके लिए आपको 1 प्लस 1 या 2 प्लस 2 या 3 प्लस 3 नहीं कर रहा है ये जो तीन नमबर है, these are master numbers They are very very special and very rare numbers जैसे Albert Einstein का नमबर जो है टोटल वो आता है 33 जैसे Barack Obama का जो date of birth है, August 4, 1961 तो वो टोटल आता है 29, अब 29 को 2 प्लस 9 तो होता है वो 11 बहुत ही rare numbers है जो 3 है, ये कैसा नमबर है? ये कैसा नमबर है, it is very creative वो जो person होगा जिसका life path नमबर 3 होगा He will be very creative kind of a person उनका जो imagination होगा वो बहुत ही अच्छे imagination होगा बहुत ही wide imagination कर सकते हैं तो उन लोग के लिए जो पेशा suitable होता है mostly it will be like a designer हो गया या फिर song composer हो गया या फिर singer हो गया इस तक जो creative जो 10 है, वो इस type का नमबर है वैसे अगर आप गांडू का पूछेंगे तो मेरा जो life path number है, वो है 7 तो 7 का क्या है, यह 7 number है यह according to numerology, the life path number अगर तिसी का 7 हो, तो क्या होता है कि जैसे मैं हूँ, तो he is a seeker, he is a seeker of knowledge उनका बहुत curiosity होता है, जो जिस बैसे वो बहुत कुछ जानना चाहता है, तो बहुत knowledge gain करता है, फोरा बहुत wisdom gain करता है, और वो से वही तो रुका नहीं रहता, वो अपना wisdom, दूसरों का साथ भी share करते हैं, इसलिए they are a kind of born gurus, अब मैं खुद को गुरू तो नहीं कह सकता है लेकिन हा, बहुत curiosity तो हमारा है, तो वही है, तो लोगों के लिए जो पेशा suitable होता है, वो होता है, जैसे कि मान लीजिए, story teller हो, writer हो, director हो, उस type का है, अब हर एक life path number का according to numerology, अगर मैं दिदे इसमें बात करने जाओ, तो ये वीडियो करीड एक घंटे से जादा का हो जाए है, 1, 2, 9, 11, 22, 33, तो हर एक number ऐसा नहीं, कोई number अच्छा या बुरा नहीं होता है, हर number का अपना विशेषता होता है, आप में से आप लोगों को अगर जाना है, कि आप लोगों का जो life path number क्या है, तो formula हम बता चुके हैं, और उस number का जो विशेषता है, वो it is very easy, आप Google search करे करेंगे, life path number 7, life path number 8, या फिर life path number 9, या फिर 22, 33, या 11, जो भी हो, तो आप उसको Google search करेंगे, बहुत से videos पड़ा है, बहुत से blogs, websites में बहुत information है, आप कर सकते हैं, आगर आप तो वह भी नहीं होता, तो आप comment पर बता दीजिएगा, आपका life path number क्या निकला है, तो हम थोरा astrology को, मतलब नकारना, उसको refuse करना, बहुत आसान चीज है, नहीं हुए से, जैसे कि यह जो हमारा number है, साथ, तो साथ का एक खास बात है, कि मतलब वो ही जे लोनर, मतलब उसको थोरा सा loneliness पसंद है, कभी-कभी इसको अकेले रहने देना परता है, कि मेरे जैसे आत्मी को, मैं अकेला दो चार घंटा भीजाओ, खुद के साथ, मेरा उल्टा हो जाएगा, आगर मानलो किसी का life path नंबर आगर किसी का 5 हो गया, तो वो मेरा बिल्कुल उल्टा होगा, उसको हमेशा सब का साथ रहना पसंद होगा, वो हमेशा गिरा होगा, दोस्तों का साथ, या relatives का साथ, सबी का साथ वो हमेशा रहना चाहेगा, वो अकेला रहना पसंद नहीं करेगा कभी, अभी मैं सोचता हूँ कि अगर मानलीजिये जो so-called मोक्षा जो बोलते हैं, liberation बोलते हैं, liberation of a soul, वो अगर हो जाता है, तो क्या होगा, फिर से अगर यहां नहीं आएंगे, तो कहा वैसे हैं, कुछ लोग कहते हैं, कि our soul, our consciousness will merge with the universal consciousness, पता नहीं मौत का बात क्या होगा, क्योंकि मौत का मुझे कोई अभी तक कोई experience है नहीं वैसे, तो बने रही है गांडू प्ले का साथ, बहुत तेज मिलते हैं, एक और बक्चोदी का साथ,